दोस्तो आज मैं आप लोगों को भीगे हुए किश्मिश खाने के फायदे के बारे में बताने जाए रहा वैसे तो हर किसी को मालूम है कि किश्मिश खाने के क्या फायदे है मौझूद होता है और यहां हमारे शर्य के लिए एनर्जी का सबसे बड़ा सूर्स भी है इसे हमारे स्वास्ते के लिए बेहत फायदा बन माना गया है वहीं अगर आयरवेद की माने तो उसके मुताबिक अगर आप रोजाना सुखी किश्मिश खाने की जगा भीगी हुई फायदा और भीच ज्यादा मिलेगा दोस्तों अगर आपने हमारे यूटूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किये तो प्लीज कर देजिए और पैल आइकन को भी प्रेश कर लेजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियो के नोटिफिकरिशन आपको लगातार मिलती र पहुंचाती है किश्मिष की इस बात को जानने के बाद आप हैरार नहें जाएंगे कि किश्मिष खाने से आप अपने मूटाबे को भी कम कर सकते हैं अगर आप रोजाना एक्सरसाइज करते हैं तो साथ में किश्मिष भी घाएं तो आपका वजन काफी तेजी से कम होगा तो चलिए अब आपको मताती हैं कि किश्मिश से होने वाले फायदे के बारे में किश्मिश में वह सभी पोसक तत्व मौझूद होती है जो की इम्मिनुटी को बढ़ाने में मददकार साविद होती है अगर ठंड में इसे लगातार सेवन किया जाएं तो इसे से वैक्टरिया और इंफेक्शन शेल लगने में काभी मदद मिलती हैं आपकी जानकारी के लिए बता दें किश्मिश में बहुत ज़्यादा मातर में कैल्शियम और माइक्रो न्यूट्रिशन मौझूद होती है इन्हीं की वज़न से आपके शेल के हट्टिया स्वास्त और मजबुत बनी रहती है किश्मिश में फाइवर बहुत ज़्यादा मातर में मौझूद होता है जो की पाचर में मददगार सावित होता है आप रात को 1-12 किश्मिश एक किलास पानी में भीगो कर रखते हैं और सुबह खाली पेट को पानी को किश्मिश के साथ ही पी जाएं आपको बता दे किश्मिश में एंटी बैक्टरियल गूल मौझूद होती हैं जिससे बैक्टरिया से लणने में काफी मदद मिलती है और आपके मुह से आने वाले बदगू भी गायब हो जाती है आरेन किश्मिश में प्रचुर मातर में मौझूद होता है अगर आप रोजाना पानी में भीग होए किश्मिश खाते हैं तो इससे आपके शर्य में खोन बरता है और साथ ही आप एनिमिया से भी अपने आपको बचाये रखते हैं किश्मिश एक उत्तम ट्राइफोड भी है या हमारे शर्य में मौझुद बिशाक्त पदार्तों को निकालने में मदरकार सावित होता है साथ ही हमारे लिवर को प्रवावित होने से भी बचाये रखता है दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही आपको यह जानकारी कैसे लेगी कमेंट बॉक्स पे जरूर बता है और वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करें फिर से वीडियो को एक नए अगले वीडियो के लिए तब तक के लिए नमस्कार